हेलो स्टूडेंट्स, ये NCERT corner for life science का प्लेटफॉर्म है। पिछली क्लास में हमने मालवेसी के फैमिली के फ्लोरल कैरेक्टर्स के बारे में और जनरल फीचर्स के बारे में पढ़ा था। नेक्स्ट इसके फ्लोरल कैरेक्टर में हम क्लास में हम गाइनोसियम के बारे में पढ़ते हैं। तो गाइनोसियम होता है ना वो इसका, वो मालवेसी फैमिली का पेंटाकार्पलरी होता है। पेंटाकार्पलरी यानी फाइव कार्पल्स पाए जाते हैं, सिन कार्पस होते हैं, आपस में जुड़े हुए होते हैं। Stigma are free, incomplete syncarpous. इस स्टिग्मा है वो फ्री होती है इसके अंदर। जैसे ये स्टेमिनल ट्यूब होती है यहाँ, ऐसे स्टेमिनल ट्यूब होती है, तो इसके अंदर से ये कवर कर लेता है। तो ये जैसे ही स्टिग्मा यहाँ से जाते हैं ऐसे ये स्टाइल, तो स्टाइल और स्टिग्मा ऐसे फ्री हो रहते हैं ऊपर से, स्टिग्मा ऐसे फ्री रहते हैं ऊपर से। और इनकम्प्लीट सिनकार्पस स्टेज पाई जाती है इसके अंदर। इसके अंदर आधे जुड़े हुए कार्पल्स पाए जाते हैं पेंटाकार्पलरी में। अब नेक्स्ट चलते हैं हम इसकी ओवरी के बारे में। तो ओवरी में हम इसके अंदर थिक्का कार्पल्स होते हैं, वो थिक्का में पाए जाते हैं। जैसे एक कोस्ट के अंदर एक कार्पल पाया जाता है, ऐसे अलग अलग कोस्ट पाए जाते हैं पांच, और उनके अंदर पांच कार्पल अलग अलग पाए जाते हैं। ओवरी और स्टाइल है वो क्लोज्ड हो जाते हैं स्टेमिनल ट्यूब के अंदर। थोड़ी देर पहले मैंने आपको यहाँ से बताया था ये कि स्टेमिनल ट्यूब होती है ऐसे ऐसे, तो उसके अंदर से फिलामेंट्स जाते हैं ऐसे, तो फिर यहाँ से तो एंथर फ्री हो जाते हैं। उसी के अंदर स्टाइल और ओवरी भी पैक हो जाती है यहाँ से, ये स्टाइल और फिर स्टाइल्स ऊपर ये स्टिग्मा होते हैं, ये एंथर की तरह खुले रहते हैं बाहर। Free and make outer growth, stigma free होके आउटर ग्रोथ भी बना लेती है ऐसे। प्लेसेंटेशन है वो एक्जाइल पाया जाएगा, एक्जाइल प्लेसेंटेशन पाया जाता है इसमें। मालवेसी फैमिली के अंदर एक्जाइल प्लेसेंटेशन पाया जाएगा। तो जैसे ये तो होता है ओवरी, और इसके अंदर ये फाइव ऐसे फाइव चैम्बर्स बने होते हैं ऐसे, तो इसके अंदर कार्पल्स ऐसे लगे होते हैं ऐसे। इसको एक्जाइल प्लेसेंटेशन बोलते हैं। फ्रूट है वो कैप्सूल होता है। हमने देखा है काफ़ी मालवेसी फैमिली के फ्रूट्स को, जैसे हमने कपास के फल को देखा है तो उसमें फ्रूट है ना वो कैप्सूल जैसी स्ट्रक्चर का होता है, पूरी तरह से बंद होता है। सीड होता है वो नॉन एंडोस्पर्मिक होता है, यानी जो भी हम सीडलिंग होती है ना प्लांट्स की, जिसको हम सीड को उगाते हैं, तो इसके अंदर है ना एंडोस्पर्म होता है ना, वो यूज में आ जाता है, यानी कोटिलिडन्स है ना वो उनको सीडलिंग के दौरान है ना खाने के फूड के रूप में काम में ले लिया जाता है। अब इसका फ्लोरल फॉर्मूला यानी ब्रैक्टिएट होते हैं, ब्रैक्टिएट यानी तिरछा सम्मित भी होते हैं और बाइसेक्सुअल फ्लोर होता है। एपिकैलिक्स थ्री से लेके सेवन नंबर तक पाए जाते हैं। कैलिक्स होता है वो फाइव होते हैं और आपस में जुड़े हुए होते हैं। और कोरोला होता है वो फाइव होते हैं, फ्री होते हैं। एंड्रोसियम होते हैं वो, इनका कोई नंबर फिक्स नहीं होता एंड्रोसियम, और आपस में जुड़े होते हैं, स्टेमिनल ट्यूब बनाते हैं। कैलिक्स और एंड्रोसियम दोनों आप एंड्रोसियम कैलिक्स से जुड़े होते हैं। और ओवरी होती है वो सुपीरियर होती है और फाइव से लेके और ज़्यादा कितने भी नंबर तक इसमें कार्पल्स भी होते हैं और वह कार्पल्स इन कार्पस स्टेज होती है। अब हम इसका पढ़ते हैं फ्लोरल डायग्राम। ये देखो जैसे इसके अंदर ये तो है इसका ओवरी, ओवरी के अंदर ये फाइव चैम्बर बने हुए हैं, ऐसे फाइव चैम्बर के अंदर ये कार्पल्स लगे हुए हैं यहाँ पे। और ये जो बाहर स्टेमिनल ट्यूब जैसी स्ट्रक्चर है उसके ऊपर ये एंथर लगे हुए हैं, एंथर ये बाहर निकले रहते हैं। और एंथर हैं वो पेटल से जुड़े होते हैं, इसके अंदर स्टेमन है वो पेटल से जुड़े हुए रहते हैं। और बाहर ये जो इसमें ट्विस्टेड एस्टिवेशन दिखा रखा है, यानी ये ओवरलैप करते हैं, देखो ऐसे ओवरलैप करते हैं एक दूसरे को। अब नेक्स्ट इसमें दे रखा है जैसे सेपल्स होते हैं ना वो वो वेलवेट पाए जाते हैं और आपस में जुड़े हुए सेपल्स पाए जाते हैं, गेमो गेमो सेपल्स पाए जाते हैं आपस में जुड़े हुए सेपल्स कैलिक्स के अंदर। अब नेक्स्ट दे रखा है इसमें एपिकैलिक्स, एपिकैलिक्स यानी अनुबाह्य दल भी प्रेजेंट होते हैं इसमें, ये थ्री भी मिल सकते हैं और फाइव भी मिल सकते हैं। अब नेक्स्ट चलते हैं स्टूडेंट इसके इकोनॉमिक की इम्पोर्टेंस के ऊपर। तो जब मालवेसी फैमिली की हम इकोनॉमिक इम्पोर्टेंस पढ़ते हैं तो सबसे पहले जो एडिबल प्लांट्स होते हैं तो उस एडिबल प्लांट में एबिलमोस्कस एस्क्यूलेंटस यानी भिंडी, भिंडी खाने की सब्जी के रूप में हम काम में लेते हैं, इसका एबिलमोस्कस एस्कुलेंटस इसका बॉटनिकल नेम होता है फूड। नेक्स्ट होता है इसका ऑयल। तो मालवेसी फैमिली के कौन से प्लांट से हम ऑयल निकालते हैं, तो कॉटन सीड होते हैं ना, गोसिपियम हिर्सुटम के बीजों से तेल निकलता है। कॉटन, कॉटन का जो बॉटनिकल नेम होता है गोसिपियम हिर्सुटम, इसके बीजों से ऑयल निकलता है। अब नेक्स्ट चलते हैं इसमें थ्री नंबर फाइबर्स के ऊपर। फाइबर्स यानी इसमें रेशे भी पाए जाते हैं।
तो रेशे इसमें सर एक दो तरह के रेशे पाए जाते हैं, एक तो सरफेस फाइबर होते हैं, एक सॉफ्ट फाइबर। तो सरफेस फाइबर यानी कॉटन के बीजों से, गोसिपियम के जो सीड्स होते हैं ना उनकी जैसे बीजों से जो रुई निकलती है तो वो सरफेस फाइबर होते हैं, यानी सतही रेशे होते हैं वो। और एक तो सॉफ्ट फाइबर यानी बास्ट फाइबर, जो कि प्लांट का जो स्टेम होता है ना उसको गला के और फर्मेंटेशन की प्रोसेस से बास्ट फाइबर निकालते हैं। तो बास्ट फाइबर का उदाहरण होता है एक तो पटवा हिबिस्कस सेबिडेरिफा, हिबिस्कस सेबिडेरिफा यानी पटवा, और एक पटसन Deccan hemp hibiscus cannabinus, hibiscus cannabinus, ये दो होते हैं। तो कई बार हम पढ़ते हैं तो कोई भी जैसे क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि जो पटसन से जो इसके डेक्कन हेम्प से जो भी फाइबर निकलते हैं वो कौन से फाइबर होते हैं, बास्ट फाइबर होते हैं या सरफेस फाइबर होते हैं, सॉफ्ट फाइबर होते हैं या बा, बास्ट फाइबर होते हैं। जैसे कुछ भी इसका आपको वन लाइनर बना के कैसे भी आपको मिक्स क्वेश्चन के अंदर दे दे तो आपको ध्यान होना चाहिए कि जो भी कॉटन के बीजों से निकलते हैं, सरफेस फाइबर तो होते हैं जो कॉटन होता है ना गोसिपियम हिर्सुटम, उसके बीजों से निकलते हैं। एक सॉफ्ट फाइबर होते हैं बास्ट फाइबर यानी स्टेम को गला के और जो स्टेम के बाहर की जो लेयर होती है ना उनको छील के और ऐसे इनको हिबिस्कस कैनाबिनस और हिबिस्कस सेबडा सेबडीफाबा सेबडारीफाबा इनसे निकलते हैं। तो फाइबर्स ये इसका मोस्ट पार्ट है मालवेसी फैमिली का, इनसे क्वेश्चन भी बनते हैं। अब नेक्स्ट चलते हैं टिम्बर, ओक्रोमा लोगोपस यानी बालसा वुड, सबसे हल्की जो लाइट वेट जो कास्ट होती है ना वुड होती है वो बालसा वुड जिसको बोलते हैं, वो मालवेसी फैमिली का ही प्लांट है ओक्रोमा लोगोपस, ओक्रोमा लोगोपस। अब नेक्स्ट है इसकी मेडिसिन, मेडिसिन कौन से प्लांट से बनती है? तो यूरिना रेपांडा जो प्लांट होता है तो इसकी रूट्स है वो हाइड्रोफोबिया के अंदर, हाइड्रोफोबिया यानी जो रेबीज होता है ना, जिसको रेबीज हो जाता है उसको हाइड्रोफोबिया की प्रॉब्लम हो जाती है, तो उसको यूरिना रेपांडा एक प्लांट होता है मालवेसी फैमिली का, तो उसकी जड़ें उसमें काम में आती हैं आयुर्वेद के अंदर। अब नेक्स्ट होता है इसमें सिक्स नंबर ऑर्नामेंटली, यानी जो सजावटी पौधे होते हैं बगीचों में, उसमें कौन सा काम है? तो चाइना रोज और hollyhock, Hibiscus rosa sinensis, China rose यानी गुड़हल, गुड़हल जिसको बोलते हैं, और एक होली होक प्लांट होता है तो एल्थिया रोजिया, ये दोनों होते हैं ये फ्लावर की वजह से और उगाए जाते हैं गार्डन्स के अंदर। अब नेक्स्ट आता है विटामिन। तो इसके मालवेसी फैमिली के कौन से प्लांट से विटामिन निकलते हैं? गोसिपियम होता है ना, कॉटन का प्लांट जिसको हम बनोला बोलते हैं, उसके बीजों में विटामिन ए, डी, ई और बी कॉम्प्लेक्स, ये चारों विटामिन होते हैं कॉटन के बीज में। जो बिनोला का जो बीज होता है ना, गोसिपियम हिर्सुटियम, उसके अंदर विटामिन ए, डी, ई और बी कॉम्प्लेक्स चारों पाए जाते हैं। आज की क्लास में बच्चों इतना ही। नेक्स्ट क्लास में मैं इस इस फैमिली मालवेसी के क्वेश्चंस को लेके आपको क्लास प्रेजेंट करूँगी आपके सामने। आज की क्लास में इतना ही। अगर आपको क्लास अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और क्लास को शेयर करें, कमेंट करें। Thank you.